Good morning commando, I am Prabhakar और हम लोग बात कर रहे थे Human Reproduction की। और हम लोग Human Reproduction में अभी तक ने हम लोग हम लोगों ने चर्चा कर लिया कि रिप्रोडक्शन क्या है, किन किन स्टेप्स या इवेंट्स क्या क्या होते हैं during sexual reproduction in human beings, human beings के बारे में डिस्कस किए थे। और हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम लोग ने अभी तक टेस्टिस के बारे में डिस्कस कर लिया और उसके हम लोग फंक्शन देख लिए। अब हम लोग आज इस क्लासेस में हम लोग आज देखेंगे कि कौन-कौन सा accessory ducts होते हैं। accessory ducts कहने का मतलब क्या हुआ कि ये तो आपका टेस्टिस हो गया और इसमें कंपार्टमेंट जो ढाई सौ कंपार्टमेंट जो पाए जाते थे उसमें सेमनीफेरस ट्यूब्यूल हो गया। तो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल में हम लोगों ने बात किया क्या कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल में क्या होता है, स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। तो इस सेमनीफेरस ट्यूब्यूल से अब ये इजाकुलेट होगा या आउटसाइड बॉडी के जाएगा बाहर स्पर्म, तो वो कैसे जाएगा, किन किन चैनल के थ्रू जाएगा। तो इसमें कौन-कौन सा डक्ट जो है या कौन-कौन सा ट्यूब है जो सहायता प्रदान करता है, हेल्प करता है ड्यूरिंग ट्रांसमिशन ऑफ स्पर्म, तो उसके बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो बोल रहे हैं कि मेल्स accessory ducts जो है वो क्या-क्या चीज़ है। तो सबसे पहले है रेटी टेस्टिस, ये क्या है हम लोग डिस्कस करेंगे, अभी डायग्राम में भी देखेंगे। फिर वासा इफ्रेंसिया, एपिडिडाइमिस और उसके बाद वास डेफरेंस के थ्रू बाहर जाता है, फिर यूरेथ्रा में, और यूरेथ्रा को ट्रांसपोर्ट करता है थ्रू आउट द बॉडी, और उसके बाद फिर कैसे करता है तो उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या बात करें कि जो मेल एक्सेक्स accessory ducts जो है वो क्या क्या चीज़ है, रेटी टेस्टिस, इसको याद रखिएगा क्योंकि ये हो सकता है किसी किसी पेपर में पूछ लेता है, ये कभी कभार एक जगह देखा गया है, स्टेट गवर्नमेंट के पेपर में देखा गया है। तो क्या क्या इंक्लूड करता है, rete testis, vasa efferentia, epididymis and vasa deferens. यहाँ हम लोग जो बात कर रहे हैं, ये जो वासा एफरेंसिया है, वासा एफरेंसिया, इसको हम लोग और बोलते हैं इफरेंट डक्ट्यूल्स, इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इफरेंट डक्ट्यूल्स बोलते हैं, डक्ट्यूल्स, ठीक, इफरेंट डक्ट्यूल्स। उसी तरीके से ये जो वास डेफरेंस है इसको हम लोग बोलते हैं, इसको दूसरा नाम दिया गया है डक्टस डेफरेंस नाम दिया गया है, also called as ductus deferens, ठीक, तो नाम पता चल गया। हो सकता है कहीं कहीं पर वासा एफरेंसिया के जगह पर इफरेंट डक्ट्यूल्स नाम दे दिया, या कहीं कहीं वास डेफरेंस के जगह पर डक्टस डेफरेंस भी दे दिया, तो कन्फ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्या बढ़ते हैं, तो अब कैसे होता है, तो जो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है वो वासा एफरेंसिया में खुलता है थ्रू रेटी टेस्टिस। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि जैसे ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है, ठीक, और ये कंपार्टमेंट है, लोब्यूल्स है, तो ये बाहर जब ओपन होता है तो ये जिस नली में, जिस डक्ट में होता है, ओपन होता है, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, रेटी टेस्टिस। अब ऐसे ऐसे ढाई सौ कंपार्टमेंट है, ऐसे ऐसे ढाई सौ कंपार्टमेंट है, तो पूरा एक नेटवर्क की तरह, जाल की तरह फैल जाता है। तो रेटी टेस्टिस जो है एक नेटवर्क, एक हाईली क्वाइल्ड नेटवर्क की तरह देखने में लगता है। ठीक, और ये रेटी टेस्टिस जो है फिर आगे जाकर एक, क्योंकि ढाई सौ कंपार्टमेंट है, इस तरीके से सभी जाएगा और इसके बाद फिर एक मोटा सा चैनल बनेगा, डक्ट बनेगा, उसको हम लोग बोलेंगे वासा एफरेंसिया बोलेंगे। ठीक, और वासा एफरेंसिया फिर वो जाएगा कहाँ पर, एपिडिडाइमिस में जाएगा। ये हम लोग देखेंगे अभी। तो क्या बोल रहे हैं, ये वाला बात क्लियर हो गया ना? तो हाँ, तो चलिए ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं। तो अब क्या है कि so tubuli reti, reti, rete testis vasa efferentia collectively known as intra testicular genital duct system. अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये देखिए कि अभी तक क्या हम लोग बात कर रहे थे, ये टेस्टिस है, इसको हम लोग क्या, कौन सा कलर कर लें, ब्लू कलर कर लेते हैं। ठीक है, तो ये देखिए, ये मान लीजिए कि हम लोग का टेस्टिस है, ठीक, इसमें कंपार्टमेंट है, इस तरीके से ढाई सौ कंपार्टमेंट दिख रहा है। ठीक, यहाँ से सेमनीफेरस ट्यूब्यूल इसमें है, इसमें भी सब में सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है जिसमें स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ये बाहर आता है, तो ये सब हो गया क्या, रेटी टेस्टिस। ठीक, वही तो बोल रहे हैं, रेटी टेस्टिस है। और उसके बाद ये कलेक्टिवली एक ट्यूब बनाता है जिसको हम लोग बोलते हैं, ये हो गया रेटी टेस्टिस, रेटी टेस्टिस। ठीक, और ये हो गया वासा इफरेंसिया, शॉर्ट में हम लिख देते हैं। ठीक, तो ये अभी तक ये क्या देख रहे हैं, ये टेस्टिकुलर है, टेस्टिकल्स है, टेस्टिस है, तो ये सब अंदर में बन रहा है, टेस्टिस के अंदर में फॉर्मेशन हो रहा है, इसीलिए हम लोग इसको नाम दिया गया है कि इसको this is intra testicular genital duct system. ठीक है, अब इसके बाहर जो निकलेगा तब यहाँ पर क्या लगा हुआ रहेगा, एपिडिडाइमिस, तो एपिडिडाइमिस में जाएगा। तो इतना सिस्टम जो है, रेटी टेस्टिस हो गया, वासा एफरेंसिया हो गया, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल हो गया, ये सब सारा का सारा क्या है, इंट्राटेस्टिकुलर जेनिटल डक्ट सिस्टम है। क्लियर है बात? चलिए चलिए एक एक पॉइंट्स को क्लियर करते हुए चलेंगे, कोई जल्दीबाजी वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब क्या है वासा इफ्रेंसिया। अब देखिए vasa efferentia leave the testis, ये टेस्टिस को छोड़ता है और कहाँ पर ओपन होता है, एपिडिडाइमिस में। जस्ट हम लोग ये बात किए कि वासा इफ्रेंसिया से निकलेगा तो टेस्टिस के ऊपर में क्या है, एपिडिडाइमिस, ये एपिडिडाइमिस है ये, तो उसमें जाके ओपन होता है। अब एपिडिडाइमिस जो है वो क्या काम करेगा, जैसे इसको यहाँ पर हम नहीं यहाँ पर बना देते हैं, ठीक है। जैसे ये टेस्टिस है, ये क्या हो गया, एपिडिडाइमिस। तो एपिडिडाइमिस फाइनली वासा डेफरेंस में खुलता है। तो वही बात यहाँ पर लिखा है, ये हो गया टेस्टिस, ये हो गया एपिडिडाइमिस और ये हो गया वास डेफरेंस, ठीक है। तो अब एपिडिडाइमिस कहाँ पर खुल रहा है, वासा डेफरेंस में। तो वही बात यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट लाइन में कि epididymis leads to vas deferens that ascend to the abdomen and loop over the urinary bladder. अब ये क्या करता है, टेस्टिस क्या बोले थे कि ये स्क्रोटल सैक में पाया जाता है, सॉरी सॉरी सॉरी, टेस्टिस क्या बोले कि स्क्रोटल सैक में पाया जाता है, मतलब अवे फ्रॉम एब्डोमेन बॉडी है। अब ये जो वास डिफरेंस है फिर हम लोग को एब्डोमेन में इंटर करता है और यूरिनरी ब्लैडर के, जैसे ये यूरिनरी ब्लैडर तो यूरिनरी ब्लैडर से होते हुए फिर बाहर इजेक्ट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। ये बात क्लियर हुआ। वही बात यहाँ पर लिखा है कि epididymis leads to vas deferens that ascends, ascends मतलब ऊपर की तरफ जाना, एब्डोमेन में जाता है, and loop over the urinary bladder, urinary bladder के, जैसे ये यूरिनरी ब्लैडर है तो इसके पीछे से आकर ये ज्वाइन होता है यूरेथ्रा में, ठीक है। तो अब देखिए इसका एक जो चैनल है कि किस तरीके से जाएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल है कि ये पूरा का पूरा शो करता है कि किस तरीके से स्पर्म ट्रैवल करता है। तो सबसे पहले क्या बोले कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में क्या हुआ, स्पर्म का फॉर्मेशन। उसके बाद रेटी टेस्टिस जुड़ा हुआ है, रेटी टेस्टिस से बाहर निकलेगा तो वो जुड़ा हुआ है वासा एफरेंसिया से। अच्छा, इतना अभी तक क्या बोल रहे थे, दिस इज इंट्राटेस्टिकुलर, टेस्टिकल्स के अंदर है। उसके बाद वासा एफरेंसिया से, वासा एफरेंसिया लीव करता है टेस्टिस और ओपन इनटू एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस में आ गया। ये अभी तक हम लोग एपिडिडाइमिस तक देख लिए, ये बात क्लियर हो गया।
क्लियर है? चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इसको देख लेते हैं, डायग्रामेटिकली देख लेते हैं। देखिए डायग्रामेटिकली देखने से क्या होता है कि उसमें आप किसी तरीके से गुंजाइश नहीं रहता है नहीं समझने के लिए, ठीक है ना। इसीलिए हम लोग एक्चुअली में देखते हैं डायग्रामेटिकली कि ताकि कोई भी चीज़ हो जो आसानी से समझ में आ जाए। तो अब देखिए ये है टेस्टिस, ये टोटल टेस्टिस है ये वाला, ठीक। ये सब कंपार्टमेंट है, ये सब कंपार्टमेंट है, ढाई सौ कंपार्टमेंट जो लोब्यूल्स बोले थे ये सब लोब्यूल्स है, ठीक। और उसको सेपरेट कौन सा करता है? ट्यूनिका एल्बुजिना, ये भी हम लोग कल डिस्कस किए थे, ठीक। उसके अंदर में हर लोब्यूल्स के अंदर में सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है जो फॉर्मेशन क्या कर रहा है? स्पर्म का फॉर्मेशन कर रहा है। स्पर्म इज मेल गैमेट, और इसके प्रोसेस को बनने को क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। तो अब ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल ये बाहर जो आ रहा है, ये बाहर आ रहा है, ये हो गया आपका रेटिटेस्टिस, रेटिटेस्टिस, ठीक। अब रेटिटेस्टिस, अब ये वाला जो पोर्शन है ये, ये बना रहा है क्या चीज़? ये बना रहा है वासा एफरेंसिया, वासा एफरेंसिया। और क्या बोले थे? वासा एफरेंसिया आगे निकलता है और ये पूरा का पूरा है एपिडिडाइमिस। और एपिडिडाइमिस को तीन सेगमेंट में हम लोग डिवाइड किए हैं। एक जो टेस्टिस के ऊपर कैप के समान प्रेजेंट है उसको हेड ऑफ एपिडिडाइमिस बोलते हैं। उसके बाद फिर ये यहाँ से यहाँ तक ये वाला जो पोर्शन है इसको बोलते हैं बॉडी ऑफ एपिडिडाइमिस, देखिए दिया हुआ है। और उसके बाद जो एपिडिडाइमिस आगे जाकर वास डिफरेंस में कनेक्ट करता है तो उसको हम लोग बोलते हैं वास डिफरेंस में कनेक्ट करता है, उस, उस, उस एपिडिडाइमिस को बोलते हैं हम लोग टेल ऑफ एपिडिडाइमिस। तो epididymis is also divided into three parts, cauda epididymis, cap head वाला जो हो गया कापुट हो गया, ये वाला पोर्शन जो हो गया बॉडी पोर्शन हो गया, इसको हम लोग बोलते हैं कॉर्पस एपिडिडाइमिस, और टेल वाला जो बॉडी हो गया उसको हम लोग बोलते हैं काउडा एपिडिडाइमिस, ठीक है। ये बात क्लियर हो गया है, क्लियर है ना। चलिए तो अब हम लोग देखते हैं कि एपिडिडाइमिस का कौन-कौन सा पार्ट है। तो अब जो एपिडिडाइमिस है वो लगभग छः मीटर लंबा रहता है। कितना रहता है? छः मीटर लंबा रहता है एपिडिडाइमिस।
ठीक है, कॉयल स्ट्रक्चर। अच्छा, इस, ये एक बार पूछा हुआ है कि ये एम्ब्रियो, अब ये चूंकि ये सब क्या बोल रहे हैं कि टेस्टिस वगैरह कहाँ डेवलपमेंट होता है, ड्यूरिंग, अ, ये एम्ब्रियोनिक कंडीशन में ही डेवलपमेंट होता है, और सेवन मंथ में डिसेंड कर जाता है एब्डोमेन से, किसमें, स्क्रोटम में, अ, डिसेंड कर जाता है। तो वही यहाँ पर है, पूछता है कि एपिडिडाइमिस जो है, एपिडिडाइमिस जो है वो इसका ओरिजिनेशन कहाँ पर हुआ है, किसके थ्रू ओरिजिनेट करता है। तो एम्ब्रियो डेवलपमेंट के टाइम में एक होता है वुल्फियन डक्ट, उससे ये ओरिजिनेट होता है। सिर्फ याद रख लीजिएगा, ज़्यादा उतना इंपॉर्टेंट नहीं, एक ही बार अभी तक पूछा है, लेकिन फिर भी हो सकता है कभी पूछ दे, ठीक है ना। तो क्या बोले कि epididymis originate from Wolffian duct of embryo. Embryo में जब, अ, वुल्फियन डक्ट होता है उसके थ्रू ये एपिडिडाइमिस बनता है, फॉर्मेशन होता है। अब क्या बात कर रहे हैं कि epididymis is divided into three segments. कौन कौन सा सेगमेंट बतलाया कि जैसे ये एपिडिडाइमिस है, ये, ये टेस्टिस है, तो इसके ऊपर हेड के समान इस तरीके से है, इसको हम और ये फिर नीचे की तरफ बढ़ेगा और फिर ये वास डिफरेंस में जाएगा, ठीक। तो ये जो हेड के समान जो हो गया इसको हम लोग बोल दिए कापुट एपिडिडाइमिस। याद कैसे रखिएगा, कैप इसमें देखिए लगा हुआ है, कैप मतलब टोपी, और टोपी हमेशा हेड के ऊपर डालते हैं, तो ये हो गया caput epididymis. It is present above the testis like a cap. और ये क्या काम करता है कि it receives vasa efferentia from testis. Testis से वासा एफरेंशिया जो बाहर निकलता है उसको वो रिसीव करता है, और वासा एफरेंशिया क्या काम करेगा, स्पर्म को कैरी करेगा। अच्छा, यहाँ पर जो वासा, अ, जो, अ, ये का-, कापुट एपिडिडाइमिस के पास आता है स्पर्म, वो बेसिकली जो होता है नॉन मोटाइल होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर वही लिखा है कि it receives spermatozoa from testis are non motile, वो नॉन मोटाइल होता है। मतलब क्या कर, कहना है कि एपिडिडाइमिस जो है, कापुट एपिडिडाइमिस जो है वो क्या काम कर रहा है, वो स्टोर करने का काम कर रहा है। किसका, किसको स्टोर करने का काम कर रहा है, स्पर्म को, ठीक, स्पर्म को, अ, स्टोर करने का काम कर रहा है। और साथ साथ चूंकि ये नॉन मोटाइल को रिसीव कर रहा है, मतलब इसके पास एबिलिटी नहीं है अभी मोटाइल होने की, तो मतलब इसको मैचुरेशन के लिए भी काम कर रहा है। यहाँ पर मैच्योर भी होगा। अब मैच्योर होगा तब आफ्टर मैचुरेशन जो स्पर्मेटोजोआ है, मतलब जो स्पर्म है, वो मोटाइल हो जाएगा। क्लियर है बात?
चलिए अब हम लोग बात करेंगे सेकेंड एपिडिडाइमिस क्या है, तो वो है कॉर्पस एपिडिडाइमिस। क्या बतला है, ये जो बॉडी है इसका मेन बॉडी जो है उसको कॉर्पस एपिडिडाइमिस बोलते हैं। It is the middle part and narrow, it is also known as epididymis body या बॉडी ऑफ एपिडिडाइमिस। क्लियर है। उसके बाद ये जो टेल की तरह है जहाँ पर से वास डिफरेंस ओरिजिनेट होता है, मिलता है, उसको हम लोग बोलते हैं काउडा एपिडिडाइमिस। और काउडा का मतलब होता है टेल, ये भी क्या बतला है, टेल। सॉरी एक मिनट जी, नहीं ये लिख रहा है, क्या बतला है, टेल ये है। काउडा का मतलब क्या हुआ, टेल। तो इसीलिए हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जो काउडा एपिडिडाइमिस है, cauda epididymis last and small segment of epididymis and it constitute vas deferens, यहीं से वास डिफरेंस ओरिजिनेट होता है। ठीक है, तो अब क्या हुआ कि एपिडिडाइमिस जो है, अब क्या हुआ, एपिडिडाइमिस तो अब टर्मिनेट कर जाएगा किसमें, वास डिफरेंस में। तो वही यहाँ बात लिखा है कि epididymis leads to vas deferens that ascends to abdomen and loop over the urinary bladder, जैसे कि हम लोग पीछे अभी डिस्कस किए थे। क्लियर है बात। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि इसका मेन फंक्शन अब क्या हो गया, एपिडिडाइमिस का मेन फंक्शन क्या हो गया। सबसे पहले तो स्टोर करेगा, नॉरिश करेगा, नॉरिश मतलब कि फूड वगैरह देगा, क्योंकि अब ये स्टोर कर रहा है और स्पर्म नॉन मोटाइल भी है, उसको मैच्योर होना है, मतलब मोटिलिटी गेन करना है, तब तक उसको वहाँ सर्वाइवल चाहिए, तो सर्वाइवल चाहिए उसके लिए नरिशमेंट प्रोवाइड करवाएगा। ठीक, और उस दौरान क्या होगा, मैच्योरेशन होगा, मतलब गेन ऑफ मोटिलिटी होगा, और उसके बाद ट्रांसमिट कर देगा स्पर्म। किसमें स्पर्म को ट्रांसमिट करेगा, yes that's right, vas deferens. Vas deferens में वो ट्रांसमिट कर देगा। और वास डिफरेंस क्या करेगा, ये एब्डोमेन में ऊपर की तरफ जाएगा और यूरिनरी ब्लैडर के जस्ट, जैसे ये यूरिनरी ब्लैडर है और ये मान लीजिए कि हमारा फ्रंट इधर से है, ठीक है, आप लोग जो देख रहे हैं वो फ्रंट है, तो ये यूरिनरी ब्लैडर है, तो वो यूरिनरी ब्लैडर के पीछे से आते हुए वो यूरेथ्रा में कनेक्ट करेगा। ये बात क्लियर हुआ। ये यूरिनरी ब्लैडर है तो जो वास डिफरेंस आएगा वो बैक साइड से पीछे की तरफ से आएगा और यूरेथ्रा से कनेक्ट करेगा। क्लियर है बात, ये बात क्लियर हो गया। चलिए अब हम लोग बात करते हैं वास डिफरेंस की बात करते हैं।
अब वास डिफरेंस क्या है? तो vas deferens is a thick and contractile muscles इसमें प्रेजेंट रहते हैं। क्यों कॉन्ट्रेक्टाइल मसल्स प्रेजेंट? अच्छा, कॉन्ट्रेक्टाइल का मतलब, अच्छा क्यों ज़रूरत है कॉन्ट्रेक्टाइल की? क्योंकि देखिए ये डाउनवर्ड से एब्डोमेन की तरफ जा रहा है, तो अब उसको जब तक कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, जब तक आगे पुश नहीं करेगा, अगेंस्ट द ग्रेविटी जा रहा है, तो इसलिए इसको कॉन्ट्रेक्टाइल होना पड़ेगा। अब कॉन्ट्रेक्टाइल होने के लिए हम लोग जानते हैं कि स्मूथ मसल्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो ये जो कॉन्ट्रैक्शन जो कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, प्रेशर लगाएगा, तभी स्पर्म आगे की तरफ मूव करेगा, इसीलिए ये कॉन्ट्रेक्टाइल नेचर का होता है और इसके लिए मोटा भी होना चाहिए, थिक। तो it is thick wall and contractile due to presence of smooth muscles. ये बात क्लियर हो गया। अब क्या है, it receives duct from seminal vesicles. अब ये हम लोग डायग्राम में देखेंगे। अब क्या है कि जैसे ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये सेमिनिफेरस, ये हो गया आपका यूरिनरी ब्लैडर, और उसके पीछे से जब यहाँ पर आ, आएगा, यूरेथ्रा के पास जब आएगा, ये यूरेथ्रा के पास आएगा, तब ये एक्सेसरी ग्लैंड्स हम लोग को रिसीव करेगा। तो वही बात यहाँ पर लिखा है कि it receives the duct from seminal vesicles and opens into urethra as ejaculatory duct along with prostate gland. तो इसमें सेमिनल वेसाइकल्स भी इंक्लूड होगा, इसमें प्रोस्टेट ग्लैंड भी uh, जुड़ेगा और साथ साथ कॉपर्स ग्लैंड भी जुड़ेगा यूरेथ्रा में और वास डेफरेंस में, और वो जाकर बना देता है इजाकुलेटरी डक्ट। और ये जो होता है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा कहाँ से ओरिजिनेट होता है? तो यूरिनरी, ये क्या बतला है, ये यूरिनरी ब्लैडर है, तो यूरेथ्रा भी वहीं से ओरिजिनेट होता है। तो urethra originate from urinary bladder and extend through penis to its external opening called urethral meatus. जैसे अब यूरेथ्रल मीटस क्या है, तो urethral meatus nothing but it is the opening of the urethra. मतलब कहने का मतलब क्या है कि जैसे ये आपका पीनिस है, इसी तरीके से रहता है, ठीक। तो इजाकुलेटरी डक्ट यहाँ पर से यूरेथ्रा जब आगे की तरफ जाता है तो आगे का पोर्शन एक स्मॉल ओपनिंग रहता है और इस ओपनिंग को हम लोग बोलते हैं यूरेथ्रल मीटस बोलते हैं इसको, यूरेथ्रल मीटस, ठीक है। तो उसको यूरेथ्रल मीटस बोलते हैं। मतलब सिर्फ ओपनिंग है, यूरेथ्रा का opening outside the body is called the urethral meatus. Clear है। तो अब हम लोग बात करते हैं पेनिस के बारे में, डिस्कस कर लेते हैं, ठीक।
ठीक है। अब ये पेनिस क्या है? तो penis is male external genitalia. External बाहरी तौर पर दिखता है, इसलिए male external genitalia made up of spongy muscles. ये स्पॉन्जी मसल्स का बना होता है जो कि इसको इरेक्शन में हेल्प करता है। ड्यूरिंग कब? इंसेमिनेशन। इंसेमिनेशन के लिए या इजैकुलेशन के लिए स्पर्म जब बाहर निकालते हैं, अ, उसको हम लोग बोलते हैं इजैकुलेशन। और ये इजैकुलेशन के लिए या इंसेमिनेशन के लिए ये इरेक्ट होता है। The enlarged end of the penis is called glans penis. ये वाला, ये वाला जो इनलार्ज पोर्शन है इसको हम लोग बोलते हैं ग्लांस पेनिस। ये वाला, ये वाला जो पोर्शन है, इनलार्ज पोर्शन है, उसको हम लोग बोलते हैं ग्लांस पेनिस, ठीक है। और वो कवर अप रहता है, एक स्किन से कवर अप, फोल्डेड स्किन से कवर अप रहता है, उस स्किन को हम लोग बोलते हैं फोर स्किन। सबसे आगे प्रेजेंट है, पेनिस के सबसे आगे वाला हिस्से प्रेजेंट है, इसीलिए उसको हम लोग बोलते हैं फोर स्किन, या उसको हम लोग बोलते हैं प्रीप्यूस भी बोलते हैं, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं? प्रीप्यूस भी बोलते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है प्रीप्यूस भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक। अच्छा, यहीं पर, अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर बात, जानकारी वाली बात है क्या, कि हम लोग क्या बतलाए कि ये जो आगे वाला जो पोर्शन है उसको क्या बोले, ग्लांस पेनिस, ठीक। और ग्लांस पेनिस और इसको कवर अप रहता है उसको हम लोग बोल दिए फोर स्किन या प्रीप्यूस बोल दिए। अच्छा चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ग्लैंड्स की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो sperm along with seminal fluids, अब ये सेमिनल फ्लूइड्स कहाँ से आ रहा है? सेमिनल फ्लूइड्स, सेमिनल वेसाइकल्स हो गया, प्रोस्टेट ग्लैंड हो गया, कॉपर ग्लैंड हो गया, ये सब पूरे फ्लूइड्स जो कलेक्टिवली बनते हैं उसको सेमिनल फ्लूइड्स बोलते हैं। तो sperm along with seminal fluids मतलब स्पर्म प्लस सेमिनल फ्लूइड्स मिलकर क्या बन गया? सीमेन, ठीक है ना। तो वही बात बोल रहे हैं कि sperm along with seminal fluids and organic fluids called semen. और ये सीमेन जो होता है, ये जो सीमेन होता है ये फ्रुक्टोज से भरा रहता है, इसमें बहुत सारा फ्रुक्टोज रहता है, कैल्शियम रहता है। ये, ये याद कर लीजिएगा कि rich in fructose, calcium and certain enzyme, ठीक है ना।
और यही फ्रुक्टोज जो है ये हमारे बॉडी में और कहीं फ्रुक्टोज नहीं पाया जाता है, सिर्फ सेमिनल वेसाइकल्स में ही फ्रुक्टोज पाया जाता है। और इसीलिए ये फ्रुक्टोज को हम लोग रेप के दौरान इसको टेस्टिंग में रेप कंफर्मिंग के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है ना। अभी हम लोग देख लेंगे, वो भी, अ, कहीं लिखा हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो अब, अब सब, अब ये क्या हो गया कि सेमन हो गया। सेमन क्या है? Rich in fructose, calcium and certain enzymes. अच्छा, the secretion of bulbourethral gland. Bulbourethral gland क्या है? तो जो सबसे आगे वाला हिस्सा है यूरेथ्रा के, अ, सॉरी ये वाला, जैसे आप ये यूरेथ्रा ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है ना, और ये यूरिनरी ब्लैडर है। तो यहाँ पर जो है बल्बो, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, जिसको हम लोग कॉपर्स ग्लैंड भी बोलते हैं, उसका सिक्रीशन होता है। और वो सिक्रीशन क्या करता है? नॉर्मली क्या बोलते हैं कि ये यूरेथ्रा क्या करता है? यूरिन कैरी आउट करता है, और urine is acidic in nature. तो अगर इसमें स्पर्म आया और ये यूरिन रहा तब तो क्या होगा, स्पर्म डिग्रेड कर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तब तो उसकी मोटिलिटी नहीं रहेगा, वो डेड हो जाएगा, तो वो फर्टिलाइज करने की एबिलिटी नहीं रहेगी और रिप्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो उसको ख़त्म करने के लिए बल्बोयूरेथ्रल जो ग्लैंड है वो उसका सिक्रीशन हेल्प करता है, और ये इसके दौरान जो यूरिन इसमें रहता है उसको ख़त्म करता है, न्यूट्रलाइज कर देता है, और उसके पीछे पीछे फिर स्पर्म कैरी आउट होकर आता है, ठीक है ना, ठीक है। चलिए, तो हम लोग, अच्छा यहाँ पर एक टर्म आता है सर्कमसाइज्ड पेनिस। अब सर्कमसाइज्ड पेनिस का मतलब क्या हुआ कि इसमें ये कहने का मतलब है कि सर्कमसाइज्ड पेनिस का मतलब हुआ कि ये क्या बोले, ग्लांस पेनिस आगे बोला, और यहाँ पर से स्किन इस तरीके से फोल्डेड स्किन लगे हुए रहते हैं, जिसको हम लोग फोर स्किन या प्रीप्यूस बोले। तो ये जो प्रीप्यूस्ड या फोर स्किन जो है इसको कट कर दिया जाता है, और कट कर देने से क्या हो गया कि ये वाला जो है हिस्सा, अ, ग्लांस पेनिस ओपन हो जाता है, और जिसके कारण क्या हो गया कि यहाँ अब यहाँ, यहाँ क्यों, अब ये अगर मेडिकली देखा जाए तो इट इज़ वेरी गुड, और वैसे पेनिस को हम लोग बोलते हैं सर्कमसाइज्ड पेनिस। अब ये मेडिकली क्यों गुड है, तो यहाँ पर बेस जहाँ पर है, जहाँ से ये ग्लांस पेनिस ओरिजिनेट हुआ है, पूरा आगे चौड़ा वाला जो हिस्सा है, तो वहाँ उसके बेस के पास में एक ग्लैंड पाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्री, प्रीप्यूसुअल ग्लैंड, प्रीप्यूशियल ग्लैंड, ठीक है ना। और ये ग्लैंड क्या करता है, सिक्रीट करता है एक वाइट सीबेसियस, अ, सब्सटेंसेस, अ, प्रोड्यूस करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्मेग्मा बोलते हैं उसको। उसको क्या बोलते हैं, स्मेग्मा बोलते हैं, स्मेग्मा। तो ये क्या होता है कि अगर उसको साफ सफाई नहीं किया गया तो वो आपको इन्फेक्शन क्रिएट कर सकता है। और अगर वही सरकमसाइज हो गया तो अब वो ग्लैंड रहेगा ही नहीं, और रहेगा ही नहीं तो वो क्या होगा, स्मेग्मा प्रोड्यूस नहीं होगा। अगर मान लीजिए कि प्रोड्यूस, प्रोड्यूस हुआ भी तो ड्यूरिंग वॉशिंग वो अपने आप पानी से धुल कर निकल जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए it is medically good circumcised penis, ठीक। तो क्या हो गया, अब समझ में आ गया, सर्कमसाइज्ड पेनिस मतलब penis do not have four skins. अब हम लोग बात करेंगे, अच्छा यहाँ पर हम लोग सीमेंस की बात तो भी किए ही नहीं, सीमेंस क्या होता है, तो चलिए हम लोग सीमेंस, चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, वो भर गया है। सीमेंस क्या होता है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो सीमेंस बेसिकली क्या बोले, सीमेन इज दी क्या, semen is the combination of sperm and seminal fluids. अब ये जो सीमेन होता है, ये जो सीमेन होता है, एक इजाकुलेशन में लगभग दो से पाँच एम एल सीमेन निकलता है। कितना निकलता है, two to five M L one ejaculation में, ठीक। पर ejaculation it ejaculate two to five M L of semen, ठीक। और ये अच्छा, इसमें two to five M L, uh, semen निकलता है, तो इसमें हम लोग स्पर्म, हम लोग का मेनली काम क्या है, स्पर्म का काम है, तो स्पर्म कितना रहेगा, तो ये लगभग two hundred to three hundred million, million है ये, मिलियन स्पर्म कंटेन करके रहता है। मतलब कि एक, एक two to five M L जो है, अ, अ, सेमेन में लगभग two hundred to three hundred million sperm cell present रहते हैं, ठीक है। और ये सीमेन अल्कलाइन नेचर का रहता है। अल्कलाइन, अल्कलाइन कहने का मतलब क्या हुआ कि इसका पीएच लगभग सेवन पॉइंट फाइव रहेगा, ठीक, ठीक। और इसकी अपीयरेंस कितनी रहती है, तो इसकी अपीयरेंस, अ, वाइट अपीयरेंस रहती है, मिल्की वाइट इसको बोल सकते हैं। और, और आपको ये मिटाने दीजिए। और हम लोग क्या बोल रहे हैं कि अब नॉर्मली, अ, एटलीस्ट, अ, जो सिक्सटी परसेंट एटलीस्ट बोल रहे हैं कि at least sixty percent is required normal sperm for the reproduction. और उस 60% में से भी एटलीस्ट 40% जो है वो स्पर्म विगरस मोटिलिटी होनी चाहिए। अगर उससे कम हुआ तो स्पर्म मोटिलिटी नहीं रहेगा, अब मोटिलिटी कम रहेगा तो वो फ्यूज़ नहीं कर पाएगा, फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा, मतलब वो एक के पास पहुंच ही नहीं पाएगा, और जब नहीं पहुंच पाएगा तो वो फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो 40% मोटिलिटी होनी चाहिए, मतलब कि उसका मूवमेंट होना चाहिए, और एटलीस्ट 60% क्या स्पर्म होना चाहिए एक इजाकुलेशन में, तभी जाकर वो रिप्रोडक्शन कर, कर सकता है, फर्टिलाइज कर सकता है। ठीक है, ठीक है, तो चलिए आज हम लोग इतना ही रहने देते हैं। हम लोग नेक्स्ट क्लास में ग्लैंड्स के बारे में चर्चा करेंगे। अच्छा, इस दौरान अगर कोई किन्हीं को डाउट होता है, मोस्ट वेलकम है, कमेंट करिए, हम लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तब तक पढ़ते रहिए। Have a nice day, thank you.